दोस्तों आप सभी का स्वागत है dk General studies में। दोस्तों आप सभी के लिए छत्तीसगढ़ प्यून भर्ती का यह मैं क्लास लेकर आया हूं, जो कि छत्तीसगढ़ी भाषा का क्लास है और यह तेरहवें नंबर का क्लास है। इससे पहले मैंने छत्तीसगढ़ी भाषा का बारह क्लास यहाँ पर करवा चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखे होंगे तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, या प्यून का मैंने अलग से प्लेलिस्ट यहाँ पर बना दिया हूँ, आप जाकर जरूर देखिए। आपका एग्ज़ाम पच्चीस सितंबर को है, आपके पास लगभग चार दिनों का समय बचा हुआ है। आप अच्छे से तैयारी करिए। छत्तीसगढ़ी क्वेश्चन लगभग बीस प्रश्न आने की संभावना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों जो भी प्यून की तैयारी कर रहे हैं या व्यापम के कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही साथ बेल घंटे के ऑल बटन को भी प्रेस कर लें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक अवश्य पहुँचे। और जिसको भी प्यून का मॉडल टेस्ट पेपर चाहिए, जो कि पंद्रह सेट का मॉडल टेस्ट पेपर मैंने यहाँ पर बनाया हूँ, मेरे द्वारा बनाया गया है, तो अगर आपको चाहिए तो इस नंबर पर आप व्हाट्सअप करिए, आपको वहाँ पर सारी डिटेल मिल जाएगी और तत्काल आपको पीडीएफ उपलब्ध कराई जाएगी। तो इस नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, जिससे आपको यहाँ पर मॉडल टेस्ट सीरीज मिल जाएगा तत्काल पीडीएफ के माध्यम से। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले यहाँ पर जो क्वेश्चन है छत्तीसगढ़ी भाषा का और काफ़ी महत्वपूर्ण है, केवल गांव वालों को समझ में आता है, अधिकांश शहर वाले को कम ही समझ में आता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, हस्ताक्षर को छत्तीसगढ़ी में क्या कहते हैं? जो हस्ताक्षर शब्द होता है हिंदी का, उसको छत्तीसगढ़ी में क्या कहते हैं? तो हस्तक्षेप है, दस्तखत है, नक्सान है या ज्ञापन। तो इसको दस्तखत कहा जाता है, जो हस्ताक्षर करते हैं उसको। तो इसका सही आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सरकी किसे कहते हैं? सरकी से आप क्या समझते हैं जो गांव में इस्तेमाल होता है? तो यहाँ पर झाड़ू है, सूपा है, बहरी है या चटाई। तो सरकी चटाई को कहा जाता है। आप सभी जान लीजिए, जो घर में हम लोग चटाई इस्तेमाल करते हैं, जो सरकी होता है तो एक प्रकार का चटाई होता है जो कि बांस के जो कमचिल होता है, जो बांस से बना हुआ हुआ होता है, एक एक करके बनाया रहता है, तो उसको चटाई कहा जाता है। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों cg Peon की बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं तो सीजी पीएससी प्यून पंद्रह मॉडल टेस्ट पेपर जरूर लें। प्यून बनना है तो इस मॉडल पेपर को आप ज़रूर ले सकते हैं। जल्दी से इस नंबर पर आप व्हाट्सअप करिए। इस नंबर पर आपको व्हाट्सअप करना है और इसके लिए आपको चार्ज देना पड़ेगा। चार्ज की जानकारी आपको व्हाट्सअप में ही दी जाएगी। इसमें क्या क्या रहेगा मैं आपको बता दूं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं छत्तीसगढ़ चपरासी पंद्रह मॉडल टेस्ट पेपर में आपको यहाँ पर छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान पचास प्रश्न, भारत का सामान्य ज्ञान पैंतीस प्रश्न, सामान्य अंग्रेजी दस, सामान्य हिंदी बीस, सामान्य गणित पंद्रह और छत्तीसगढ़ी भाषा के बीस प्रश्न देखने को मिलेगा। एक सेट में आपको एक सौ पचास प्रश्न रहेगा और टोटल यहाँ पर पंद्रह सेट आपको दी जाएगी। सभी में एक सौ पचास पचास यहाँ पर सेट रहेगा और सौ करंट अफेयर छत्तीसगढ़ के एवं हंड्रेड करंट अफेयर भारत के आपको यहाँ पर दी जाएगी। तो आप जल्दी से व्हाट्सअप करिए। बेहतरीन तैयारी के लिए आपको इसको लेना पड़ेगा, तभी आपकी तैयारी अच्छे से। अगला है तीसरा नंबर क्वेश्चन है, गाय के गले में बांधे जाने वाला जो मोर पंख की माला को क्या कहते हैं? कोई छत्तीसगढ़ी में यहाँ पर जो त्यौहार होते हैं उस समय मनाए जाते हैं दीपावली के समय में, तो उसको क्या कहा जाता है? तो यहाँ पर चार प्रकार के ऑप्शन हैं, आप देख सकते हैं। तो सुर्रा है, गेरवा है, सुहई है, तो सुलहना। तो जो गाय की गले में जो रस्सी बांधते हैं एक प्रकार से माला जैसा होता है मोरपंखी, तो उसको सुहई कहते हैं। गांव में अधिकांश घरों में सुहई बंधाया जाता है और दीपावली के आसपास एकादशी के दिन इस चीज़ को किए जाते हैं। तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, सुहई। अगला है, बराबरी करने की जीत के लिए उपयुक्त वाक्य क्या होगा? कोई भी इंसान बराबरी करने के लिए कुछ जीत करता है तो उसके लिए जो उपयुक्त वाक्य क्या होगा? तो हितवा है, हिन्ना है, हिजगा है, होशियार होना। तो उसका सही आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, हिजगा करना। बराबरी करना मतलब यहाँ पर क्या होता है? हिजगा करना। अगला क्वेश्चन है पांचवा नंबर, हिंसक पशुओं का हमला कर काटने को छत्तीसगढ़ी में क्या कहते हैं? कोई भी हिंसक पशु होता है उसको द्वारा जो हमला किया जाता है और काटते हैं तो उसको छत्तीसगढ़ी में क्या कहते हैं? तो खबकना, हबकना, खपटना, इनमें से कोई नहीं। तो उसका सही आंसर यहाँ पर हबकना हो जाएगा। जो लोग काटने के लिए दौड़ाते हैं या फिर काटते हैं तो उसको हबकना बोलते हैं। जो शिकार करते हैं हिंसक पशु किसी के ऊपर तो उसको हबक कर उसको पकड़ते हैं। तो इसका सही आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। अगला है, लमगुड़वी किसे कहते हैं? छत्तीसगढ़ी में लमगुड़वी होता है, गांव में बोलते हैं कि लमगुड़वी है ऐसा करके, तो लंबी पैर वाली को, लंबी औरत को, लंबी चोंच वाली को, इनमें से कोई नहीं। तो लमगुड़वी का जो सही इस्तेमाल होता है लंबी औरत के लिए होता है, तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सातवां नंबर, लेसना छत्तीसगढ़ी शब्द का हिंदी अर्थ बताइए। लेसना जो छत्तीसगढ़ी शब्द है उसका हिंदी अर्थ क्या होगा? तो ले जाना, उतारना, जलाना या उठाना। तो लेसना मतलब होता है जलाना, किसी चीज़ को लेसना ऐसा बोलते हैं। तो क्या चीज़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है? जलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगला है, अपने आप उगा हुआ पौधा को क्या कहते हैं? जो अपने आप उगा हुआ रहता है या बाड़ी में उग जाता है, तो लंपट है, लंबरी है, नार है या लमेरा। तो जो अपने आप उगा हुआ पौधा उसको लमेरा कहते हैं। गांव में जो बाड़ी होता है, बाड़ी में चाहे रखिया हो, कोहड़ा हो, जो मखना है और करेला उरेला के जो ऑटोमेटिक पौधा जग जाता है उसको लमेरा बोलते हैं। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा। अगला है, उपद्रव करना, उत्पात मचाना को छत्तीसगढ़ी में क्या कहते हैं? तो लोहा लेना, लाहो लेना, नौटंकी करना या अति करना। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा लाहो लेना। बोलते हैं कि ये टूरा लाहो लेथे मतलब उत्पात मचाथे या उपद्रव करत है, तो क्या हो जाएगा? लाहो लेना। तो इसका सही आंसर उपद्रव को क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। अगला दसवां नंबर, लंगू झंगू, जो लंगू झंगू किसे कहते हैं? गांव में लंगू झंगू है तो आगे चलने वाले ऐरे गहरे को, पीछे चलने वाले ऐरे गहरे को, लाठी लेके चलने वाले को, इनमें से कोई नहीं। तो लंगू झंगू गांव में जो पीछे चलने वाले ऐरे गहरे लोग होते हैं उसको लंगू झंगू कहते हैं। तो इसका सही आंसर भी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जितने भी मैं प्रश्न लेकर आया हूँ काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और आप लोग सुने भी होंगे गांव वाले और बाहर जो शहरी वाले हैं उन लोग कम ही सुने रहते हैं। तो गांव में लंगड़ किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? गांव में एक शब्द प्रचलित है लंगड़, लंगड़ का है, लंगड़ का खा, खाना या इस तरह से। तो जो लंगड़ शब्द है तो लंगड़ा को कहते हैं फोकट के खाने वाले को, पैसा दे खाने वाले को, सबसे मिलजुल कर रहने वाले को। तो गांव में जो लंगड़ किसे बोलते हैं? फोकट का खाने वाले को लंगड़ कहते हैं या फ्री के खाने वाले को। गांव में यह शब्द बहुत प्रचलित रहता है लंगड़ का इस तरह से। तो क्या किसको बोलते हैं? फोकट के खाने वाले को। अगला है, रास्ता को छत्तीसगढ़ी में क्या कहते हैं? तो रतिहा, पथ, रद्दा या रेंगना। तो रास्ता को छत्तीसगढ़ी में या गांव में अधिकांश कहा जाता है रद्दा कहा जाता है। ये रद्दा सीधा गया है, ये रद्दा सीधा जात है, इस तरह से तो रास्ता को कहा जाता है। अगला तेरहवां नंबर क्वेश्चन है, रोगहा किस शब्द के लिए प्रयोग किया जाता है? आप सभी को मालूम भी होगा रोगहा जो शब्द होता है किस लिए प्रयोग किया जाता है, क्या चीज़ के लिए? तो बात बात में रोने वाले के लिए, एक प्रकार की गाली है या गाली के लिए, या रोवासी के लिए, इनमें से कोई नहीं। तो रोगहा जो शब्द है एक प्रकार की छत्तीसगढ़ी गाली है जो महिलाओं या महिलाओं के द्वारा या लड़कियों के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। तो रोगहा जो शब्द है एक प्रकार की क्या है? गाली है। अगला है, गांव में लगा हुआ लकड़ी के झूले को क्या कहा जाता है? गांव में एक समय ठंड के समय में झूला लगाया जाता है तो उसको क्या कहा जाता है? तो रहचुलिया है, झुलिया है, बड़ा झूला, इनमें से कोई नहीं, तो उसको रहचुलिया कहा जाता है। जो गांव में एक प्रकार का झूला लगता है जिसमें दो लोग बैठते हैं और गोल गोल ऐसे घुमाया जाता है, तो इस तरह से ऐसे बनाए रहते हैं, यहाँ पर बैठने का रहता है और उसके बाद ऐसे गोल गोले घूमता है तो वह रहचुलिया कहा जाता है। गांव में अक्सर बनाए जाते हैं ठंड के समय में, तो उसको क्या कहते हैं? रहचुलिया। अगला क्वेश्चन है, मुखारी क्या होता है? आप सभी को मालूम होगा गांव में मुखारी शब्द का इस्तेमाल बहुत होता है। हर किसी के घर में सुबह, आजकल ब्रश का ब्रश का ज़माना आ गया, बट मुखारी जो शब्द होता है तो मुखिया है, मुटका मारना, दातुन या मूर्छा। तो दातुन जो होता है गांव में बुजुर्ग लोग मुखारी, जो दातुन को मुखारी कहते हैं, तो उसका सही आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, मुखारी। इसको भी आपको जानना है। गांव के अमीर किसान को क्या कहते हैं? जो गांव के अमीर किसान होते हैं उसको मंडल, सरपंच, इतवारी या पोटहा। तो गांव के जो अमीर किसान होते हैं अधिकांश देखना आप, अगर आपके गांव में होगा तो मंडल कहा जाता है कि मंडल है। तो गांव के अमीर किसान होते हैं जिसका लगभग दस एकड़ से अधिक खेत होता है, तो अधिकांश को यहाँ पर मंडल कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, मंगैया किसे कहते हैं? मंगैया जो होता है किसे कहते हैं? आप सभी को मालूम होगा। तो महुआ बीनने वाले को, भीख, भीख मांगने वाले को, या जो भिखारी होता है, या गोबर बीनने वाले को, या घूमने वाले को। तो भीख मतलब भीख मांगने वाले को मंगैया कहते हैं। यहाँ पर भिखारी हो गए, या फिर भिखारी को ही यहाँ पर मंगैया कहते हैं। जो भीख मांगने वाला होता है या भिखारी, उसको क्या कहते हैं? मंगैया। अगला क्वेश्चन है अठारहवां नंबर, छत्तीसगढ़ी शब्द भिनसरहा से आप क्या समझते हैं? छत्तीसगढ़ी शब्द है भिनसरहा, तो क्या समझते हैं? तो शाम का समय, दोपहर का समय, भूमि या सुबह का समय। तो इसका सही आंसर सुबह हो जाएगा। भिनसरहा होते ऐसे बोलते हैं, भिनसरहा हो गए उठो, भिनसरहा हो गए खेत जाना है, तो सुबह को कहा जाता है। अगला है उन्नीसवां नंबर, भोथुआ छत्तीसगढ़ी शब्द का अर्थ क्या होगा? भोथुआ जो छत्तीसगढ़ी शब्द होता है उसका अर्थ क्या होगा? तो धारहीन, जिसके दांत टूट गए हो, धोखा या भ्रम या ढीला पड़ना। तो भोथुआ जो होता है धारहीन को कहा जाता है। गांव में जो टंगली बौसली होते हैं वो भोथा हो गए हैं, इस तरह से बोलते हैं, तो धारहीन होता है उसको भोथुआ कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, बस हो गया को छत्तीसगढ़ी में क्या कहेंगे? बस हो गया उसको छत्तीसगढ़ी में क्या कहेंगे? तो बने हो गए, भाई के हो गए, रहन दे, या इनमें से कोई नहीं। तो भाई के हो गए, इसका सही अनुवाद हो जाएगा छत्तीसगढ़ी में बस हो गया को तो भाई के हो गए। तो दोस्तों जिसको भी मॉडल टेस्ट पेपर चाहिए प्यून का, वो तत्काल व्हाट्सअप करें इस नंबर पर अठहत्तर अट्ठाईस और यहाँ पर पच्चीस अड़तीस इकतालीस, इस पर व्हाट्सअप करिए, आपको तत्काल मिल जाएगा। इसके लिए कुछ चार्ज देना पड़ेगा, चार्ज की जानकारी आपको वहीं पर दी जाएगी। दोस्तों ऐसे ही चैनल में बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब करके रखे रहे, कंटिन्यू क्लास आते रहेगा। चलिए दोस्तों धन्यवाद।